नमस्कार प्रिय मित्रों, मेरे प्रिय विद्यार्थियों, JNU RENESA online classes app में आपका स्वागत है। मित्रों, आज की क्लास में हम कॉलेज सहायक प्रोफेसर हिंदी की परीक्षा के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर डिस्कस करेंगे। इस संदर्भ में पिछले कुछ दिनों से मैं विचार कर रहा था कि इस बार कॉलेज सहायक प्रोफेसर हिंदी की भर्ती परीक्षा में कालक्रम से जुड़े हुए महत्वपूर्ण सवाल उभर कर आएंगे और ये कालक्रम वाले सवाल आपको किस प्रकार से ध्यान में रखने हैं, इनकी हम आज बातचीत करेंगे। मित्रों, इस संदर्भ में सबसे पहले हम यदि चूँकि आरपीएससी के सिलेबस में दो फर्स्ट पेपर और द्वितीय पेपर, इनमें से 150 क्वेश्चन 150 क्वेश्चन आने हैं और मैं मान के चल रहा हूं कि लगभग 20 से 25 प्रश्न के आसपास कालक्रम वाले सवाल आपसे परीक्षा में पूछे जाएंगे। अब ये कालक्रम वाले सवाल कहां-कहां से बनते हैं, इस पर हम थोड़ी सी आज बातचीत करते हैं। मित्रों, यदि हम फर्स्ट पेपर की बात करें तो फर्स्ट पेपर की जो पहली इकाई है, इस पहली इकाई में भाषा से संबंधित सवाल होंगे और भाषा से संबंधित सवाल में जो कालक्रम वाले क्वेश्चन बनते हैं उसकी संभावना बहुत कम जगहों से सवाल बनने की है, लेकिन फिर भी वहाँ से हमसे पूछ सकते हैं कि विश्व के स्तर पर जो भाषाएं बोली जा रही हैं वो अधिक से कम की तरफ बढ़ी है, या भारत के स्तर पर जो भाषाएं बोली जा रही हैं वो अधिक से कम की तरफ बढ़ी है। तो इसको हम ये कह सकते हैं कि हमको ध्यान रखना है कि विश्व के स्तर पर चीनी मंडारिन और उसके बाद हिंदी का नाम है। वैसे तो मित्रों, जो ताज़ा आंकड़े हैं वो ये कह रहे हैं कि चीनी मंडारिन के बिल्कुल समानांतर हिंदी आ गई है और बहुत ही कम दिनों में ये चीनी मंडारिन से भी आगे बढ़ कर के विश्व की नंबर एक भाषा होने वाली है। लेकिन जब तक इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं हो जाए तब तक हमको ध्यान रखना है कि चीनी मंडारिन एक नंबर पर है, उसके बाद हिंदी है, तीसरे नंबर पर अंग्रेजी है और चौथे नंबर पर जो भी होगा वो आ जाएगा। और भारत के संदर्भ में हमको ध्यान रखना है कि भारत के संदर्भ में सबसे ज़्यादा बोली जा रही है बहुप्रयुक्त भाषा है हिंदी, और हिंदी के बाद ध्यान रखेंगे दूसरे नंबर पर है बांग्ला, तीसरे नंबर पर है तमिल और चौथे नंबर पर तो जो भी भाषा आ रही है वो क्रम हो जाएगा।
तो भाषा विज्ञान वाले यूनिट से कालक्रम वाले सवाल कैसे बनेंगे, तो ध्यान रखना है आपको इसमें कि विश्व के स्तर पर और भारत के स्तर पर जो भाषाएं बोली जा रही है वो उसका क्रम हमको ध्यान रखना है। दूसरा, आपको ये भी पता होना चाहिए कि वैदिक संस्कृत और वैदिक संस्कृत के बाद लौकिक संस्कृत, फिर पाली, फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश, फिर अवहट्ट, फिर पुरानी हिंदी और आधुनिक हिंदी बोलियां, इस क्रम को भी वो आपसे लगवा सकते हैं। ऐसे भी पूछ सकते हैं जैसे पिछली बार क्वेश्चन पूछा कि उत्तर अपभ्रंश से क्या तात्पर्य है, तो वो है अवहट्ट। और इसका समय आप जरूर कंठस्थ याद कर लेंगे। भाषा विज्ञान में मुख्य तौर से आपको ध्यान रखना है कि जो हिंदी की पांच उपभाषाएं हैं, उन पांच उपभाषाओं की 18 बोलियां, और वो 18 बोलियां किस किस क्षेत्र में बोली जा रही है, कौन सी मागधी अपभ्रंश में है, कौन सी अर्धमागधी हिंदी है, कौन सी बिहारी वर्ग में है, पश्चिमी हिंदी में पांच भाषाएं कौन सी है, पहाड़ी में तीन कौन सी है, राजस्थानी में जो चार मुख्य तौर से चार बोलियां हैं, मेवाती, मालवी, ढूंढाड़ी और मारवाड़ी, ये सब कहाँ कहाँ बोली जा रही हैं और इनकी उपबोलियाँ क्या हैं। विशेषकर भोजपुरी बोली को जोड़ा है स्पेशल, उसका क्षेत्र क्या है। सबसे ज़्यादा भाषा प्रयुक्त की जाती है ब्रजभाषा, और सबसे अधिक बोली की बात आती है तो भोजपुरी। और हिंदी की एक तो बोली ऐसी है अट्ठारह बोलियों में मैथिली, जो अब भाषा का दर्जा प्राप्त कर गई है। और जो 22 भाषाएं हैं उसमें जो अंतिम में जोड़ी गई है बोडो मोस, बोडो, डोगरी और मौस, मैथिली और संथाली, तो उनको भी क्रम से आप ध्यान रखेंगे अंतिम चार को। तो मित्रों ये है। और राजभाषा संबंधित जो प्रावधान किस किस अनुच्छेद में है, भाग पाँच संविधान के भाग छः और भाग सत्रह में क्या भाषिक उपबंध किए गए हैं, और भाग सत्रह के जो तहत 343 से तीन सौ इक्यावन अनुच्छेद के अंतर्गत क्या है, वो वहाँ से महत्वपूर्ण रूप से सवाल बनेंगे। तो मित्रों कालक्रम वाले सवाल में इन पहलुओं को भाषा विज्ञान से संबंधित आप ध्यान रखेंगे। चूँकि मैंने आपको विस्तार से ये पढ़ा दिया है, इसलिए मेरा उद्देश्य यहाँ उस पहलू को पढ़ाना नहीं है। मैं तो सिर्फ अब आपको संकेत दे रहा हूँ कि किस यूनिट से कहाँ से किस प्रकार से आपको अच्छे से तैयारी करनी है, और विशेषकर कालक्रम के संदर्भ में। तो एक तो बात हुई यहाँ से, दूसरी हमारे यहाँ देवनागरी लिपि वो टॉपिक में जुड़ा हुआ है। तो देवनागरी लिपि, और देवनागरी लिपि है तो देवनागरी लिपि का इतिहास है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे आप। मैंने आपको विस्तार से समझाया है कैसी ब्राह्मी लिपि, फिर बाद में किस प्रकार से नागरी है, किस प्रकार से गुप्त लिपि का विकास हुआ, गुप्त लिपि ही टेढ़ी मेढ़ी अक्षरों में थी तो कैसे इसको कुटिल लिपि कहा जाता था, कुटिल लिपि, और फिर किस प्रकार से इससे देवनागरी लिपि का विकास हुआ।
कई बार विद्यार्थी कंफ्यूज रहते हैं कि अब देवनागरी लिपि को हम कुटिल लिपि से निकला हुआ माने या ब्राह्मी लिपि से। अरे ब्राह्मी लिपि तो इनकी नानी की भी नानी हो गई। ब्राह्मी लिपि से इन सब लिपियों का विकास हुआ है तो हम जान रहे हैं, लेकिन कुटिल लिपि तो इसकी माँ है। तो निकट संबंध किससे है? कुटिल लिपि से। और कुटिल लिपि असल में कोई और दूसरी लिपि नहीं है, बल्कि गुप्त लिपि का ही नाम कुटिल लिपि है, ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से थोड़ा विकास पूछ लेंगे, ब्राह्मी, नागरी, गुप्त या कुटिल ऐसे संबोधन दे सकते हैं, कोई सा भी एक। और देवनागरी लिपि। पिछली बार भी कॉलेज सहायक प्रोफेसर में पूछा था सवाल कि देवनागरी लिपि का विकास किससे हुआ, तो उसका उत्तर था कुटिल लिपि से हुआ। कुटिल लिपि को ही जो है गुप्त लिपि और सिद्ध मातृका लिपि ये सब कहा जाता है। तो लिपि से क्रम लगवा सकते हैं, विशेषकर हम क्रम की बात कर रहे हैं। अब हम आते हैं दूसरी इकाई पर, और जो आपकी दूसरी इकाई है यानी कि फर्स्ट पेपर के संदर्भ में हम सेकंड यूनिट की बात कर रहे हैं। तो सेकंड यूनिट में आप क्या पढ़ते हैं? सेकंड यूनिट में आपके लिए कोर्स में निर्धारित कर रखा है वो है भारतीय काव्यशास्त्र। मित्रों, भारतीय काव्यशास्त्र में कालक्रम के सवाल कहाँ से कैसे बनेंगे? तो देखिए, संस्कृत समीक्षा शास्त्र में छह सिद्धांत हैं। उन छह सिद्धांतों को क्रम से लगा लीजिए कि सबसे पहले रस संप्रदाय है, फिर अलंकार संप्रदाय है। अलंकार संप्रदाय भामा छठवीं सदी के हैं और उसके पश्चात फिर आठवीं सदी में रीति संप्रदाय आया, नवीं सदी में ध्वनि संप्रदाय, दसवीं सदी में कुंतक का वक्रोक्ति संप्रदाय, ग्यारहवीं सदी में क्षेमेंद्र का औचित्य संप्रदाय। इनको ध्यान रखें। और इन संप्रदायों के क्रम के बाद में रसवादी अलंकार और अलंकारवादी आचार्य और रसवादी आचार्य, तो रसवादी और अलंकारवादी आचार्यों का क्रम ध्यान रखेंगे। रसवादी आचार्यों में जैसे कि आचार्य भरत मुनि, पंडितराज जगन्नाथ, मम्मट, विश्वनाथ, चारों रस निष्पत्ति के व्याख्याकारों का क्रम आपसे लगवा लेंगे। सबसे पहले भट्ट लोल्लट और उसके पश्चात शंकुक, भट्टनायक और अभिनव गुप्त, इन सब का क्रम आप ध्यान रखेंगे। अलंकारवादी चार आचार्य दे देंगे आपको कि भामा, दंडी, उद्भट, रुद्रट, तो ये इसी प्रकार से क्रम से हैं। भोजराज, राजशेखर, उन सब का आपको शताब्दी याद रखनी है। विशेषकर संस्कृत समीक्षा शास्त्र के छह सिद्धांतकारों के जो प्रतिष्ठापित आचार्य हैं, आनंदवर्धन कब के हैं, क्षेमेंद्र कब के हैं, कुंतक कब के हैं, तो वो तो संप्रदायों से ही लगा दोगे आप, तो वो क्रम वहाँ से बन सकता है। और जो रस के अवयव हैं, जिसमें हम रस के अवयवों क्रम से लगाते हैं, अब रस के अवयव में जो भरत मुनि ने सूत्र दिया है कि विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगत रस निष्पत्ति, तो सबसे पहले विभाव, फिर अनुभाव, फिर व्यवचारी, ऐसे करके क्रम उन्होंने बताया है। संयोग में उन्होंने स्थायी भाव का सूत्र में उल्लेख नहीं किया है। और वैसे आपसे क्रम लगवाएँ तो मैंने आपको बताया <coughs> कि सबसे पहले आप लगाएँगे विभाव, फिर लगाएँगे संचारी भाव यानी व्यवचारी भाव, उनसे परिपुष्ट होकर बनता है स्थायी भाव, और स्थायी भाव जब मिल जाता है तो अनुभाव की स्थिति पैदा होती है। तो वैसे क्रम के दृष्टिकोण से अनुभाव कहाँ आ रहा है, भरतमुनि के सूत्र के अनुसार अनुभाव कहाँ आ रहा है, इन सब पहलुओं को आप ध्यान रखेंगे। और मित्रों, विशेषकर सात्विक अनुभाव कौन से आठ हैं, उनके अर्थ क्या हैं, कंडीशन देकर आपसे छटवाए जाएँगे। कायिक, वाचिक, सात्विक, आहारीय अनुभाव के जो बदलाव हैं वो मैंने बड़ी बारीकी के साथ में आपको समझाए थे, तो उन पहलुओं को आप ध्यान रखेंगे। अंत वाला जो अनुभाव है वो मान के चलेंगे, कई बार वाचिक कायिक दोनों जैसा लगता है। जैसे मान लीजिए कि सुनत लखन के वचन कठोरा, परस सुधारि धर्यों कर घोरा। अब जैसे मान लो एक पंक्ति आती है कि सुनत वचन के लखन कठोरा, तो वाचिक अनुभाव, या परसु सुधारि धर्यों कर घोरा, परशुराम जी ने हाथ में अपने जो परशु को सुधार लिया तो कायिक। या अगली पंक्ति और जोड़ दे कि सुनत लखन के वचन कठोरा, परसु सुधारि धर्यो कर घोरा, अब जनु देव दोष मोई लोगु, कटवादी बालक वध जोगु। अब ये वाचिक अनुभाव हो गया। तो ठहराव किस जगह पर है वो वाले पहलू को आप विशेष ध्यान रखेंगे। तो मित्रों, काव्यशास्त्र में कालक्रम के ये पहलू बनेंगे। इसके पश्चात जो आपकी तीसरी यूनिट है वो है पाश्चात्य काव्य शास्त्र की। पाश्चात्य काव्यशास्त्र के जो निर्धारित आलोचक आपके सिलेबस में लगे हुए हैं उसमें मैं विशेषकर कहूँगा कि एक तो आप कॉलरिज को याद रखेंगे। कॉलरिज को ध्यान रखने के बाद फिर आप इलियट को मुख्य तौर से ध्यान रखेंगे, कॉलरिज और इलियट। और विशेषकर इलियट की तो पूरी पूरी संभावना है कि इलियट की चार रचनाओं को दे देंगे और इन्हें क्रम से लगाइए। बाकी मैं आपको बता रहा हूँ कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र में से कुल तीस सवाल आएँगे, जिनमें से अकेले दस सवाल प्लेटो और अरस्तु से संबंधित होंगे। उनके अनुकरण संबंधी, काव्य संबंधी सिद्धांतों की तुलना पर विशेष ध्यान दीजिए, उनके दृष्टिकोण का स्पष्टीकरण अच्छे से आप ध्यान रखेंगे। और जो अरस्तु के सिद्धांत हैं उन सिद्धांतों की जानकारी, जिसमें विरेचन सिद्धांत और विशेषकर अनुकरण सिद्धांत, उन पहलू को आप जानेंगे तो यहाँ से तीसरी यूनिट में कॉलरिज और इलियट इनकी रचनाओं के क्रम को ध्यान रखेंगे। बाकी तो जो जो कोर्स में लगे हुए हैं, जैसे प्लेटो है, अरस्तु है, लॉन्जाइनस है, या फिर ये इलियट कोर्स में है, कॉलरिज कोर्स में है, वर्ड्सवर्थ भले ही सीधा सीधा नहीं है या रिचर्ड्स नहीं है, लेकिन इनका भी आपको शताब्दी ध्यान रखना है। चार पाश्चात्य आलोचक को लेकर के कालक्रम में आपसे लगवा लिया जाएगा। तो भारतीय और पाश्चात्य काव्यशास्त्र में कालक्रम के बड़े सवाल नहीं बनते हैं, लेकिन फिर भी बेसिक बेसिक सवाल जो बनते हैं वो आपको जरूर ध्यान रखने चाहिए। इसके पश्चात आ जाइए आप फर्स्ट पेपर की फोर्थ यूनिट पर। फर्स्ट पेपर की जो फोर्थ यूनिट है, हम प्रथम प्रश्न पत्र की बात कर रहे हैं और बहुत निर्णायक रहेगा प्रथम प्रश्न पत्र। और आपको पता है कि 22 सितंबर से आरपीएससी पेपर का आयोजन कर रही है और बहुत संभावना है कि हिंदी का पेपर तो सबसे पहले ही होता है, तो 23 सितंबर को ही हिंदी का नंबर आने वाला है मित्रों। तो अब इसमें जो चौथी यूनिट है, इसमें हम जान रहे हैं कि निर्धारित पद्य पाठ लगे हुए हैं। अब यहाँ से कालक्रम वाला सवाल क्या बनेगा? यहाँ से कालक्रम और अवधारणा वाले सवाल, जिसमें जो जो आपके कवि लगे हुए हैं, घनानंद, बिहारी, जिन जिन के दोहे, अब जैसे कि जायसी के हैं, सूरदास के हैं, उनके तो खैर आप डेट ऑफ बर्थ, उनका डेट ऑफ बर्थ तो याद रखेंगे ही रखेंगे भाई किस वर्ष में है। इसके अलावा उनकी रचनाओं से, पाठों से सवाल से पहले आप ये ध्यान रखेंगे कि बिहारी सतसई के दोहे लगे हुए हैं तो बिहारी सतसई की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, उससे संबंधित अनुवाद और सतसई की जो विशेषताएं हैं वो। ऐसे ही सूरदास और जो तुलसीदास, मीराबाई, इनकी कविताओं की विशेषताओं के पहलू को मुख्य तौर से आप याद करेंगे। देखिए पद्य का बहुत बड़ा इसमें रोल है, क्योंकि इकाई चार से जो तीस क्वेश्चन आएंगे ये पूरे के पूरे पद्य में से आ रहे हैं, जबकि जो पांचवी यूनिट है, इस पांचवी यूनिट में भी आप देखिए तो राम की शक्ति पूजा और कामायनी और अंधेरे में, ये जो तीन आधुनिक बड़ी-बड़ी रचनाएं हैं, इनमें से मित्रों आप पंद्रह क्वेश्चन मानकर चलेंगे। यानी कि शेष बचा जो गद्य का पाठ है, गद्य वाली जो इकाई इसमें आ रही है, वहां से केवल पंद्रह ही क्वेश्चन परीक्षा में आएंगे। इस प्रकार तीस प्लस पंद्रह बराबर पैंतालीस क्वेश्चन तो आपके केवल और केवल पद्य पाठों से आ रहे हैं। तो राम की शक्ति पूजा की तमाम विशेषताएं, जो सैन्य रचना, व्यूह रचना, काव्यशास्त्र दृष्टिकोण से विचार दे देगा कि फिर अट्टहास हंस रहा रावण खलखल, भावित नयनों से सजल गिरे दो मुक्ता दल, यहाँ कौन सा अनुभाव है, कायिक, वाचिक, सात्विक, आहार्य। तो सीधे सीधे आप अट्टहास हंस रहा खलखल वहां नहीं जाएंगे, भावित नयनों से सजल गिरे दो मुक्ता दल, तो ये हो जाएगा सात्विक अनुभाव। और सात्विक अनुभाव में भी कौन सा, तो अश्रु सात्विक अनुभाव।
तो काव्यशास्त्रीय सवाल बनेंगे बहुत अच्छे। अंधेरे में शिशु किसका प्रतीक है, बरगद किसका प्रतीक है, और रक्तालोक स्नात पुरुष वो किसका प्रतीक है, परम संभवा आत्मा अभिव्यक्ति जिसकी तलाश मुक्ति बोध में जननायक के रूप में दिखाई देती है। और अंधेरे में कविता के बारे में तमाम विचारकों ने जो विचार प्रस्तुत किए हैं, अस्मिता का विलय, अस्मिता का जन चेतना में विलय, विप्लव क्रांति, तमाम चीज़ें जो हैं वो इनसे जोड़ करके आप देखेंगे। कामायनी से भरपूर मात्रा में सवाल आएंगे। कामायनी 1935 में लिखी गई थी, कहीं कहीं 1936 का भ्रम पैदा करती हैं कुछ गाइडें, लेकिन 35 उसकी बिल्कुल सही डेट है। कामायनी में भी आप ध्यान रखेंगे सबसे बड़ा सर्ग कौन सा है, सबसे छोटा सर्ग उसमें लज्जा है और सबसे बड़ा सर्ग उसमें दर्शन है। उस सब चीज़ों को आप पूरा ध्यान रखें। और कामायनी से क्रम, कामायनी के जो 15 सर्ग हैं उनको बिल्कुल कंठस्थ आप क्रम से याद कर लीजिए। चिंता, आशा, श्रद्धा, काम वासना, लज्जा, कर्म, ईर्ष्या, इड़ा, वैसे दर्शन, रहस्य, आनंद जो सबसे अंतिम वाले हैं। तो इन पहलुओं को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। तो मित्रों ये 15 सर्ग आपको कामायनी के याद रखने हैं, राम की शक्ति पूजा। और ये जो इस प्रकार से मैं मान के चल रहा हूँ कि जो प्रथम प्रश्न पत्र है आपका, इसमें आपके कालक्रम से संबंधित लगभग 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके यहाँ से। और जो प्रथम प्रश्न पत्र है हिंदी साहित्य का इतिहास है, वहाँ से कालक्रम के सर्वाधिक सवाल पूछे जाने की संभावना है। अब जैसे मैं आपको बता देता हूं कि जब हम प्रथम प्रश्न पत्र की बात करते हैं, प्रथम से मतलब ये तो अभी हमने प्रथम की बात की थी, जब हम द्वितीय प्रश्न पत्र की बात करते हैं, प्रथम मुझे इसलिए याद रह जाता है क्योंकि सबसे पहले हमने हिंदी साहित्य के इतिहास का ही अध्ययन किया है। तो हिंदी साहित्य के इतिहास में कालक्रम वाले सवाल, हिंदी साहित्य का इतिहास, यहां से कम से कम मैं मान के चल रहा हूं कि 15 से 20 क्वेश्चन कालक्रम के होंगे और टोटल क्वेश्चन 25 से 30 के बीच में होने की संभावना है। तो यहां से सबसे पहले आप जो पहली इकाई है आपकी आदिकाल, तो विचार कीजिए कि आदिकाल में कैसा कैसा कालक्रम लग सकता है। सबसे पहले तो आप जो पढ़ते हो सिद्ध साहित्य का अध्ययन करते हो, फिर जैन साहित्य का करते हो, फिर नाथ आते हैं। ध्यान रखने, नाथ तो 10वीं सदी में आते हैं, वो तो कहने करने में समीकरण में हम सिद्ध और नाथों का एक साथ उल्लेख कर देते हैं। तो सबसे पहले हम सिद्ध साहित्य पढ़ते हैं, फिर जैन साहित्य पढ़ते हैं, फिर नाथ साहित्य, फिर रासो साहित्य, इनको क्रम से लगवा सकते हैं। इसके अलावा मेजर मेजर रचनाओं को ले सकते हैं, जैसे कि दोहा कोश, श्रावकाचार्य, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, रणमल छंद, इन्हें क्रम से लगाओ। तो देखकर डरना नहीं है हमको, उस पर थोड़ा सा क्या है ठहर करके सोचना है कि अच्छा भाई दोहा कोश है, सरेपा ने लिखा है, तो सरेपा तो सातवीं आठवीं सदी के आ जाएंगे, सात सौ उनहत्तर में जन्म है तो, तो आठवीं सदी के हो गए। श्रावकाचार है 933 में लिखी गई है, दसवीं सदी की रचना हो गई।
उक्ति व्यक्ति प्रकरण है वो बारहवीं सदी की है, रणमल छंद है वो तो श्रीधर ने जो है तेरह सौ सत्तानवे चौदहवीं सदी के एंड में लिखी है। तो ऐसे क्रम आप उनके रचनाकारों को याद करके लगा सकते हैं। देवसेन या गोरखनाथ या स्वयंभू, सरहपा, अमीर खुसरो, विद्यापति, चंद वरदाई जो हिंदी के प्रमुख कवि हैं, यहाँ से कालक्रम का सवाल आपका आदिकाल से संबंधित बन सकता है। तो प्रमुख रचनाओं को आपसे ले लेंगे और ध्यान रखेंगे, विशेषकर रासो ग्रंथों के बारे में ध्यान रखेंगे, इनको कालक्रम से पूछ लेंगे तो ये कालक्रम से आप कैसे लगाओगे। तो देखिए इसमें जो एक रचना है खुमान रासो, इसको पहले नंबर पर लगाएँ या अंतिम नंबर पर लगाएँ, ये विवादास्पद है, क्योंकि रामचंद्र शुक्ल क्रम के दृष्टिकोण से खुमान रासो को पहले मानते हैं, जबकि हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि ये तो 1703 ईस्वी के आसपास यानी सत्रहवीं अठारहवीं सदी में लिखी गई रचना है खुमान रासो। तो ध्यान रखेंगे आप जो रासो रचनाओं का क्रम लगाएँगे तो देखिए रासो रचनाओं में खुमान रासो, फिर बात करते हम बीसलदेव रासो, परमार रासो, पृथ्वीराज रासो, हमीर रासो, विजयपाल रासो, और फिर पुनः मैं यहां लगा रहा हूं खुमान रासो। इसको समझिए आपकी खुमान रासो दो प्रकार से कैसे आ रहा है। खुमान रासो एकदम प्रारंभ में भी आ सकता है, एकदम अंत में भी आ सकता है, इससे तय नहीं होगा, तय होगा बीच की रचनाओं से, क्योंकि हजारी प्रसाद द्विवेदी यहाँ खुमान रासो एंड में मानेंगे और शुक्ल जी के अकॉर्डिंग जो है खुमान रासो तो नौवीं सदी के <coughs> चित्तौड़गढ़ के खुमान द्वितीय था, वहां से शुरू मानते हैं। अब देखिए बीसलदेव रासो है, यहाँ कोई डाउट नहीं है किसी प्रकार को। संवत बारह सौ बहत्तरा, अब ये बारह सौ बहत्तरा में शुक्ल जी ने उसका बारह लिया है। बारह सौ बारह संवत का मतलब है सत्तावन माइनस कर लो, ईस्वी सन निकल जाएगी। तो सात आठ नौ दस ग्यारह बारह पाँच, ये हो गया छः, और छः तो छः से सात आठ नौ दस ग्यारह पाँच और ग्यारह सौ पचपन ईस्वी। सात पाँच बारह दो पाँच पाँच दस ग्यारह और ये ग्यारह सौ पचपन ईस्वी निकल गया, बारहवीं सदी हो गई। और परमार रासों के बारे में कहते हैं कि रचना तेरहवीं सदी से प्रारंभ मान लेते हैं इसको। वैसे तो रासो रचनाओं में सबसे अधिक विवाद तो इसकी अप्रमाणिकता का सवाल इसकी ऐतिहासिकता, इनके प्रकाशन वर्ष उसी को लेकर के है। लेकिन कभी क्रम लगाना पड़ गया तो इस प्रकार से लगाएंगे। पृथ्वीराज रासो, अब इसकी कोई प्रमाणिक डेट नहीं है, लेकिन फिर भी 1343 ईस्वी की अधिकांश आलोचक बात करते हैं। और हमीर रासो है ये तेरह सौ सत्तावन ईस्वी में है, जिसके बारे में शुक्ल जी ने लिखा है कि अपभ्रंश रचनाओं की समाप्ति यहीं से समझनी चाहिए। और विजयपाल रासो ये सोलहवीं सदी की रचना है और हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार, हजारी प्रसाद के अनुसार तो ये जो खुमान रासो है ये सत्रहवीं अठारहवीं सदी की रचना है। <coughs> तो इस प्रकार देखी जाए तो विजयपाल रासो और खुमान रासो ये तो आदिकाल की सीमा रेखा से ही बाहर की रचनाएं हैं, पर कभी क्रम लगाएंगे तो आप इस प्रकार से क्रम लगाएंगे तो ये, ये हुआ आदिकाल के विशिष्ट पक्ष जहां से कालक्रम के सवाल बनते हैं। और इसमें कुछ बिखरी हुई रचनाओं को भी आप ध्यान रखेंगे। जैसे अब जैसे क्या है कि अन्य रचनाओं में होता ये कि एक रचना जैसे कि अन्य रचनाओं में बसंत विलास है। अब बसंत विलास तो खैर आपसे नहीं पूछेंगे कि क्रम के हिसाब से इसे कहाँ लगाओगे आप, क्योंकि इसके रचनाकार अज्ञात है, कब लिखी गई, दुर्भाग्य से इसका भी स्पष्ट पता नहीं है। वो तो केशव राय, हर्षद राय ध्रुव ने सबसे पहले इसका संपादन किया था बसंत विलास, जिसमें चौरासी दोहे मिलते हैं और आदिकाल की सर्वश्रेष्ठ साहित्यिक और लौकिक रचना है, बहुत श्रेष्ठ लौकिक रचना है। लेकिन अन्य रचनाएं आदिकाल में कौन-कौन सी अन्य रचनाएं, जैसे प्राकृत पैंगलम, राउरवेल, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, और इसके अलावा चलो हमीर रासो की बात तो कर ली, और रणमल छंद, वर्ण रत्नाकर, ढोला मारूरा दूहा, ढोला मारूरा दूहा, इन रचनाओं को कोई सी चार रचनाओं को देकर के आपसे क्रम लगवा सकते हैं। अब प्राकृत पैंगलम की कोई निश्चित डेट नहीं है, लेकिन चौदहवीं सदी की रचना माना गया है, क्योंकि रामचंद्र शुक्ल ने प्राकृत पैंगलम में आए आठ छंदों के आधार पर ही सारंगधर की हमीर रासो ग्रंथ के अस्तित्व का पता लगाया था और हमीर रासो का समय तेरह सत्तावन ईस्वी मिलता है, तो ये रचना चौदहवीं सदी की हो गई। राउरवेल है, इसको दसवीं ग्यारहवीं सदी की रचना मानते हैं। उक्ति व्यक्ति प्रकरण है, ये बारहवीं सदी की रचना है।
और रणमल छंद है तेरह सौ सत्तानवे ईस्वी है, तो ये तो बिल्कुल आदिकाल के एंड में जा रही है, चौदहवीं सदी का अंत होने वाला है। वर्ण रत्नाकर है, ये 1325 ईस्वी में है, तो ये चौदहवीं सदी के प्रारंभ की रचना है, तो रणमल छंद से पहले वर्ण रत्नाकर आ जाएगी। और ढोला मारूरा दोहा है, ये मूल रूप से ग्यारहवीं सदी की रचना है, जिसमें बाद में काफ़ी परिष्कार होता गया, जुड़ाव होते गए, और चौदहवीं सदी में कल्लोल ने इसमें इसका इसका अर्थ विस्तार किया, इसमें रचनाएं जोड़ी, कुछ छंद जोड़े, पर ग्यारहवीं सदी के हिसाब से ढोला मारूरा दोहा। और देख लेंगे यदि आपको चौदहवीं सदी के हिसाब से भी इसको लगवा सकते हैं, तो दोनों संदर्भों को आप ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार के सवाल जो है कालक्रम के लिए आदिकाल से आप तैयार रखें। केवल रचना रचनाकारों में रट्टा नहीं लगाएं, क्योंकि कॉलेज सहायक प्रोफेसर की भर्ती परीक्षा में मैं आपको बता दूं कि कॉलेज सहायक प्रोफेसर की भर्ती परीक्षा में जो 300 क्वेश्चन आने वाले हैं, इन 300 क्वेश्चन में से मित्रों 200 क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे जो सामान्य केवल एमए पास विद्यार्थी होगा वह भी इनको बना देगा। और उस आधार पर आप ये नहीं कहेंगे कि पेपर आसान है, वाह मेरा तो हो गया, क्योंकि जो डिसीजन है वो शेष 100 सवालों में है। ये शेष 100 क्वेश्चन जो बनाता है वही इस युद्ध क्षेत्र का विजेता घोषित होगा। और मित्रों ये जो 100 सवाल होंगे इसमें से कम से कम आप 25 से 30 क्वेश्चन तो आएंगे अवधारणात्मक, अवधारणात्मक आएंगे। और अवधारणात्मक में क्या है कि कौन सा कथन सही नहीं है, विशिष्ट रचनाकार की रचनाधर्मिता के पहलू से या कि प्रवृत्तियों के संदर्भ में सवाल आपसे पूछेंगे। छायावाद की कौन सी एक विशेषता नहीं है, प्रगतिवाद की कौन सी एक विशेषता नहीं है, प्रगतिवाद और प्रयोगवाद की समानताओं के आधार पर कौन सा एक बिंदु सही नहीं है, तमाम प्रकार के सवाल बनेंगे। और तकरीबन मैं मान के चल रहा हूं कि 20 क्वेश्चन इनको पूछ लेंगे ये कालक्रम के, तो कालक्रम से सवाल बनेंगे, वो भी क्वेश्चन बहुत आसान नहीं होते हैं। तो 50 सवाल तो आप ये मान के चलें, 30 20 50, और बाकी के 50 सवालों में एक तो होता है रचना परक अवधारणा। रचना परक अवधारणा का मतलब है कि रामचरितमानस के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, बिहारी सतसई के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, पद्मावत के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, उस प्रकार के सवाल। और फिर इसमें शेष सवाल बनेंगे, वो होंगे कथन कारण स्थापना से संबंधित सवाल। और ये जो 100 प्रश्न होंगे बहुत निर्णायक होंगे, और मैं मान के चल रहा हूं कि आपका स्कोर 225 क्वेश्चन से कम होना ही नहीं चाहिए।
मित्रों, नेगेटिव मार्किंग काट पीटने के बाद में दो सौ पिचासी तो मैं आपको कम से कम बता रहा हूं, वरना आपको 290 का टारगेट लेकर चलना है, तब आप जो है इस पेपर को जीत पाएंगे। क्योंकि फिर आप पेपर थर्ड में यदि 45 से 50 भी क्वेश्चन सही बनाते हैं 100 में से, तो भी आपकी टॉप रैंक आनी ही आनी है। और प्रथम प्रश्न पत्र की जो इकाई है सबसे अंत वाली, जिसमें कुछ गद्य की रचनाएं जुड़ी हुई हैं, उसके बारे में मैं आपको कह दूं कि जैसे कि राघवे करुणो रसे तो कुबेरनाथ राय, उनके निबंधों का संग्रह क्रम कालक्रम, हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध लगा हुआ है नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी के जो निबंध हैं उसका कालक्रम तैयार कर लीजिए। रामचंद्र शुक्ल का आलोचना क्रम को बहुत अच्छे से कालक्रम के लिए तैयार कर लेंगे आप। उसी प्रकार से विजयदान देथा की एक कहानी लग गई है तो विजयदान देथा की रचनाओं के अच्छे से नाम ध्यान रखेंगे। राहुल सांकृत्यायन की मेरी तिब्बत यात्रा, तो राहुल सांकृत्यायन के चार यात्रा वृत्तों को क्रम से लगवाएंगे आपसे, तो उनके यात्रा वृत्तों का कालक्रम आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। और मित्रों, जो कहानीकार लगे हुए हैं, जैसे कि जयशंकर प्रसाद की कहानी लगी हुई है तो प्रसाद की कहानियों का क्रम कि छाया, प्रतिध्वनि, आकाशदीप, आंधी और इंद्रजाल। जिन जिन कहानीकार, चाहे वो अज्ञेय की लगी हुई है रोज कहानी, तो जैनेन्द्र अज्ञेय वैसे बहुत महत्वपूर्ण कहानीकार है, तो इनका कालक्रम आप अच्छे से तैयार कर लेंगे। जो पांचवी इकाई के जो गद्यकार लगे हुए हैं, जैसे कि जैनेन्द्र हैं, जैनेन्द्र का त्यागपत्र है, लेकिन इसकी कहानियाँ, उपन्यास और निबंध तीनों से कालक्रम आप अच्छे से तैयार कर लेंगे, वो आपसे बिल्कुल पूछ लेंगे। प्रेमचंद के उपन्यासों से कालक्रम वाला सवाल बिल्कुल तय है, वो आना ही आना है। विस्तार से मैंने आपको पढ़ाया है, उनके उपन्यासों की पूरी विशेषता पढ़ाई है। तो मित्रों, ये कालक्रम के बारे में हमने आज बात की है और बहुत कम समय के लिए मैं आज आपकी क्लास ले पा रहा हूँ और अगली बहुत शीघ्र क्लास में आपको दूसरी प्रस्तुत करूंगा, जिसमें मैं भक्ति काल से लेकर जो प्रथम प्रश्न पत्र में हमने डिस्कस किया और द्वितीय प्रश्न पत्र में हिंदी साहित्य के इतिहास में हमने आदि काल को डिस्कस किया है कालक्रम के लिहाज से। अब भक्ति काल, रीति काल और आधुनिक काल में कविता और अंतिम इकाई जो गद्य खंड है, वहाँ कालक्रम के सवाल किस किस रचनाकार से उठेंगे, ये मैं आपको अगली क्लास में समझाऊंगा। मित्रों, इन पहलुओं को विशेष रूप से आप ध्यान रखेंगे, आपकी प्रतियोगिता परीक्षा में बहुत निर्णायक मूड आने वाला है इन कालक्रम वाले सवालों से। जल्दी मिलते हैं हम अगली क्लास में। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।